नमस्ते दोस्तों, मैं आज आपको केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल नियम 2001 की वीडियो बना रहा हूँ। अगर इसमें कोई त्रुटि हो तो आप कमेंट बॉक्स में डालते हो, डाल सकते हो। जो इस प्रकार है, देखो वीडियो इस प्रकार है। केंद्रीय उद्योग, केंद्रीय सरकार केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल अधिनियम उन्नीस सौ अड़सठ, उन्नीस सौ अड़सठ का पचास की धारा बाईस द्वारा प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करते हुए कुल बानवे नियम बनाती है। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल नियम 2001 कब से प्रवृत्त हुआ? उत्तर है पाँच नवंबर 2001 से। क्योंकि आपके ये एलडीसी exam में कम से कम दस बारह क्वेश्चन आते हैं, इसलिए आपको ये वीडियो बार बार देखनी है और ये सभी क्वेश्चन एक बार रिवीजन करना है। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल नियम 2001 के तहत कुल कितने अध्याय चैप्टर हैं? उत्तर कुल चौदह अध्याय यानी चैप्टर हैं। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल नियम 2001 के तहत कुल कितने नियम हैं? उत्तर है कुल नियमों की संख्या बानवे है। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के अध्याय एक में कितने नियम हैं? इसका उत्तर है अध्याय एक में प्रारंभ दिया हुआ है तथा कुल दो नियम, एक नियम एक और नियम दो, यानी दो नियम हैं। अगला है पांचवा क्वेश्चन, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम एक में क्या है? उत्तर नियम एक के तहत संक्षिप्त नाम और प्रारंभ प्रारंभ दिए हुआ है, दिए हुए हैं। इन नियमों का संक्षिप्त नाम केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल नियम 2001 है तथा यह राजपत्र में प्रकाशन की तारीख पाँच ग्यारह दो हज़ार एक को प्रवृत्त होंगे। अगला है छठा क्वेश्चन, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम दो में क्या है? नियम दो में परिभाषाएं हैं, यानी अधिनियम परिशिष्ट, बंद गिरफ्तारी, बंद गिरफ्तारी यानी मजिस्ट्रेट, खुली गिरफ्तारी, अनुसूची धारा, हमला आदि दी हुई दी हुई है। सातवां क्वेश्चन, अधिनियम की परिभाषा। उत्तर अधिनियम से केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल अधिनियम उन्नीस सौ अड़सठ यानी उन्नीस सौ अड़सठ का पचास अभिप्रेरित है। बंद गिरफ्तारी से क्या तात्पर्य है या क्या समझते हैं? उत्तर है बंद गिरफ्तारी से किसी भर्ती किए गए बल सदस्य का उस बल या उसे बल की किसी टुकड़ी या किसी क्वार्टर गार्ड चौकी भवन या किसी गार्ड के प्रहार के अधीन शिविर के शिविर के भीतर परिरोध अभिप्रेरित है। अगला क्वेश्चन हुआ है, खुली गिरफ्तारी से क्या तात्पर्य है? खुली गिरफ्तारी से तात्पर्य से किसी भर्ती किए गए बल सदस्य का बल की किसी टुकड़ी द्वारा तत्समय दखल की हुई किसी बैरक, लाइन या शिविर की परिसीमा के भीतर प्रतिरोध अभिप्रेत है। अगला है दसवां क्वेश्चन, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के अध्याय दो में कितने नियम हैं? केंद्रीय अध्याय दो में कुल दस नियम हैं, नियम तीन से नियम बारह तक। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम तीन में क्या है? नियम तीन में बल के गठन के बारे में बताया गया है। बल निम्नलिखित तीन शाखाओं से मिलकर बना है, जो इस प्रकार है। पहला है कार्यपालक शाखा, एग्जीक्यूटिव ब्रांच, अग्निशमक अग्निशमन सेवा शाखा, फायर सर्विस ब्रांच, और तीसरी है अनुसचिव शाखा, मिनिस्ट्रियल ब्रांच। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल बारह क्वेश्चन है, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम चार में क्या है? नियम चार में बल की संरचना के बारे में बताया गया है। पर्य पर्यवेक्षक अधिकारी, सुपरवाइजर, सुपरवाइजरी ऑफिसर कौन कौन होते हैं? इसमें आते हैं पर्यवेक्षक अधिकारी निम्न हैं, जैसे महानिदेशक, डायरेक्टर जनरल डीजी अपर है, और महानिदेशक, अपर महानिदेशक, एडिशनल डायरेक्टर जनरल, महानिरीक्षक, इंस्पेक्टर जनरल आईजी। पहला है डीजी, फिर एडीजी, फिर है आईजी, फिर चौथा है उप महानिरीक्षक, डिप्टी इंस्पेक्टर यानी कि डीआईजी। अगला है ज्येष्ठ कमांडेंट, सीनियर सीनियर कमांडेंट, फिर कमांडेंट, फिर है उप कमांडेंट, डिप्टी कमांडेंट, यानी सहायक कमांडेंट, असिस्टेंट कमांडेंट। ये है, इसमें आप पोज करके देख सकते हो। चौदहवां क्वेश्चन है, भर्ती किए गए सदस्य एनरोलमेंट मेंबर के अंतर्गत कौन कौन आते हैं? उत्तर है निरीक्षक, इंस्पेक्टर, यानी कि दूसरा फिर है उप निरीक्षक एस सब इंस्पेक्टर, सहायक उप निरीक्षक, assistant sub inspector, head constable, फिर है कांस्टेबल, यानी कि भर्ती किए सदस्य एनरोलमेंट नंबर के एनरोल मेंबर के अंतर्गत कौन कौन आते हैं? यानी कि इंस्पेक्टर से और यानी कि कांस्टेबल से इंस्पेक्टर तक। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल पांचवा है, पंद्रहवा है, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम पाँच में क्या है? नियम पाँच के तहत स्थानीय रैंक प्रदान किया जाता है, जैसे नोट महानिदेशक द्वारा केवल कमांडेंट तक, जिसमें यह रैंक भी सम्मिलित है, स्थानीय रैंक प्रदान की जाएगी। अगला क्वेश्चन है, उप महानिरीक्षक और उसके ऊपर के स्तर के अधिकारियों को स्थानीय रैंक में कौन स्तरीय स्थानीय रैंक कौन प्रदान करता है? उप महानिरीक्षक और उसके ऊपर के स्तर के अधिकारियों की अधिकारियों की को स्थानीय रैंक प्रदान कौन करता है? उप महानिरीक्षक और उसके ऊपर के अधिकारियों को स्थानीय रैंक गृह मंत्रालय के पूर्व अनुमोदन के पश्चात प्रदान की जाएगी। अगला क्वेश्चन सत्रहवा है, सत्रह क्वेश्चन है, स्थानीय रैंक किसके द्वारा प्रदान किया जा किया जाता है? उत्तर महानिदेशक द्वारा। नोट, महानिदेशक द्वारा केवल कमांडेंट तक जिसमें यह रैंक भी सम्मिलित है, स्थानीय रैंक प्रदान किया जाएगा। स्थानीय रैंक दो, दूसरी बात है, स्थानीय रैंक प्रदान करने की शक्ति महानिदेशक द्वारा अपने अधीनस्थ किसी अधिकारी को समर्पित नहीं की जाएगी। यानी कि स्थानीय रैंक कौन करेगा? महानिदेशक द्वारा ही किया जाएगा, अपने अधीनस्थ किसी अधिकारी को समर्पित नहीं की, कर सकता हो। अगला है अठारहवां, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल नियम 2001 के अंतर्गत सुरक्षा के बल के एक अधिकारी जिसे स्थानीय रैंक मंजूर किया गया है उस रैंक से विमुक्त हो जाएगा यदि केंद्रीय सरकार द्वारा कितने दिनों के अंतर्गत ऐसे मंजूर किए रैंक की संस्तुति नहीं की जाती है। तो उत्तर है 21 दिन। इसको आप पॉज करके और स्लो करके देख सकते हो अगर मैं ज़्यादा स्पीड में बोल रहा हूँ तो। अगला है उन्नीसवां क्वेश्चन, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम छः में क्या है? तो देखो नियम छः में क्या है, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम छः में महानिदेशक के कर्तव्य को बताया गया है। अगला है बीसवां, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम सात में क्या है? नियम सात के तहत केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल में सेक्टर महानिदेशक के कर्तव्य को बताया गया है। अगला है इक्कीसवां, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम आठ में क्या है? तो केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम आठ में उप महानिरीक्षक के कर्तव्य के बारे में बताया गया है। अगला है केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम नौ में क्या है? केंद्रीय केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम नौ में प्रबंध निदेशक और महाप्रबंधक के कर्तव्य के बारे में बताया गया है। अगला है ट्वेंटी थ्री, केंद्रीय केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम दस में क्या है? उत्तर है केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम दस में कमांडेंट के कर्तव्य के बारे में बताया गया है। चौबीसवां है केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम ग्यारह में क्या है? केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम ग्यारह में उप कमांडेंट यानी कि उप कमांडेंट के डिप्टी कमांडेंट के कर्तव्य के बारे में बताया गया है। केंद्रीय केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम बारह में क्या है? केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम बारह में सहायक कमांडेंट के कर्तव्य के बारे में बताया गया है। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के अध्याय तीन में क्या है? केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के अध्याय तीन में गिरफ्तारी, तलाशी, विहित रैंक की प्रक्रिया के बारे में बताया गया है। अध्याय चार तीन में सी एस एफ के नियम तेरह, नियम चौदह और नियम पंद्रह के बारे में बताया गया है, ये भी इसमें बताया गया है। तथा अध्याय तीन में CISF के नियम तेरह, नियम चौदह और नियम पंद्रह के बारे में बताया गया है। अगला है सत्ताईसवां क्वेश्चन, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम तेरह में क्या है? केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम तेरह में गिरफ्तारी की प्रक्रिया के बारे में बताया गया है। अधिनियम की गिरफ्तारी, अधिनियम की धारा ग्यारह की उपधारा एक के अधीन गिरफ्तारी करने में बल सदस्य गिरफ्तार किए जाने वाले व्यक्ति के शरीर को वास्तविक रूप से स्पर्श करेगा या परिरुद्ध करेगा। इट मीन्स अधिनियम की धारा ग्यारह की उपधारा एक के अधीन गिरफ्तार गिरफ्तारी करने में बल सदस्य गिरफ्तार किए जाने वाले व्यक्ति के शरीर को वास्तविक रूप से स्पर्श करेगा। केंद्रीय औद्योगिक अट्ठाईस केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम चौदह में क्या है? केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम चौदह में तलाशी के बारे में बताया गया है। नोट, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल अधिनियम की धारा बारह में तलाशी की प्रक्रिया के बारे में बताया गया है। अगला है केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम पंद्रह में क्या है? तो केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल नियम के सुरक्षा बल के नियम पंद्रह में विहित रैंक के बारे में बताया गया है, जिसमें अधिनियम की धारा बारह की उपधारा एक के प्रयोजन के लिए विहित रैंक यानी कि हेड कांस्टेबल होगा। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के अध्याय चार में क्या दिया हुआ है? केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के अध्याय चार में बल की भर्ती के तहत बल में नियुक्त की शक्तियाँ, नियुक्ति की शक्तियाँ नियम सोलह, बल में नियुक्ति के लिए पात्रता की शर्तें नियम सत्रह और बल में निर्हता नियम अठारह दिया हुआ है। अगला है इकतीसवां, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम सोलह में क्या है? केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम सोलह में नियुक्ति की शक्तियाँ दी गई, दी हुई हैं। अधिनियम और इनके नियमों की उपबंधों के अध्यधीन उप निरीक्षक एसआई और निरीक्षक इंस्पेक्टर के पद पर नियुक्तियाँ उप महानिरीक्षक डीआईजी द्वारा किया, की जाती हैं और सहायक उप निरीक्षक या assistant sub inspector, head constable और कांस्टेबल के रैंक में नियुक्तियाँ, के रैंक की नियुक्तियाँ वरिष्ठ कमांडेंट या कमांडेंट द्वारा की जाती हैं। इट मीन्स कांस्टेबल से एएसआई तक कमांडेंट भर्ती कर सकता है और सब इंस्पेक्टर से और सब इंस्पेक्टर से सब इंस्पेक्टर और इंस्पेक्टर की भर्ती डीआईजी द्वारा की जाती है, यानी कि एसआई से और इंस्पेक्टर तक डीआईजी कर सकता है, करता है। अगला है बत्तीसवां, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम पाँच में क्या है? केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के अध्याय के अध्याय पाँच में, अध्याय पाँच में क्या है?
अध्याय पाँच में सीधी भर्ती के बारे में बताया गया है। अध्याय पाँच में कुल पाँच, कुल चार नियम हैं। नियम ग्यारह, उन्नीस, नियम बीस, नियम इक्कीस और नियम बाईस। एक, दो, तीन, चार, चार नियम हैं अध्याय पाँच में। कुल ऐसे क्वेश्चन आ सकता है भाई अध्याय पाँच में कितने नियम हैं, तो चार नियम है। कुल कौन कौन से नियम हैं? उन्नीस नियम, नियम उन्नीस, नियम बीस, नियम इक्कीस, नियम बाईस। और ये पांचवा नियम क्या है? अध्याय पाँच के सीधी भर्ती के बारे में बताया गया है इसमें। तैंतीसवां केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम उन्नीस में क्या है? केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम उन्नीस में बल सदस्यों के पदों का नाम, उनका वर्गीकरण और वेतनमान दिया गया, दिया हुआ है। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम के नियम बीस में क्या है? तो केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम बीस में भर्ती की पद्धति, आयु सीमा और अन्य अर्हताएँ, अर्हताओं के बारे में बताया गया है। अगला है पैंतीसवां, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम इक्कीस में क्या है? इसमें केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम इक्कीस में करार के बारे में बताया गया है। छत्तीसवां है केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम बाईस में क्या है? केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम बाईस में काडर, काडर के बारे में बताया गया है। काडर मतलब नियम तीन में उल्लिखित तीन शाखाओं में से प्रत्येक शाखा, कैडर होता है जैसे ज्येष्ठ, ज्येष्ठता, प्रत्येक शाखा ज्येष्ठता पदोन्नत, प्रोन्नति और पुष्टिकरण के प्रयोजन के लिए पृथक काडर बनाएगी। केंद्रीय, अब सैंतीसवां है केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के अध्याय छः में क्या है? तो केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम अध्याय छः, नियम नहीं, अध्याय छः में नियम तेईस के तहत प्रतिनियुक्ति के बारे में बताया गया है। अगला है केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के अध्याय सात में क्या है? तो केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के अध्याय सात में कुल नियम, कुल तीन नियम हैं। नियम चौबीस प्रोन्नति, नियम पच्चीस परिवीक्षा, नियम, नियम छब्बीस समाप्ति। केंद्रीय अब उनतीस उनतालीस है केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के अध्याय आठ में क्या है? तो केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के अध्याय आठ में विशेष उपबंध के बारे में बताया गया है तथा इसमें कुल दो नियम हैं, नियम सत्ताईस और नियम अट्ठाईस। चौलीसवां है केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम सत्ताईस में क्या है? केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम सत्ताईस में व्यक्तियों के कतिपय प्रवर्गों के लिए विशेष उपबंध के बारे में बताया गया है। अगला है इकतालीसवां केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम अट्ठाईस में क्या है? केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम अट्ठाईस में शिथिल करने की शक्ति के बारे में बताया गया है। फोर्टी टू है केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के अध्याय नौ में क्या है? केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के अध्याय नौ में सेवा की शर्तें और आचरण के बारे में बताया गया है तथा इसके तहत दो नियम उनतीस और नियम तीस दिया हुआ है। अब है तैंतालीसवां केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम उनतीस में क्या है? तो केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम उनतीस में निर्देशिकाएं दी हुई हैं।
अगला चौवालीस में केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम तीस में क्या है? तो नियम तीस में क्या है? केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम तीस में सत्यनिष्ठा का प्रतिज्ञान के बारे में दिया गया है। तो अगला पैंतालीस है केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के अध्याय या चैप्टर में दस में क्या है और कितने नियम दिए हुए हैं? तो केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के अध्याय दस में शक्तियाँ, पेनल्टीज और प्रक्रिया यानी प्रोसेस प्रोसीजर के बारे में उल्लेखित उल्लेख किया गया है तथा इसमें नियम इकतीस से नियम फोर्टी थ्री यानी तैंतालीस तक दिया हुआ है। अब है छियालीस नंबर, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम इकतीस में क्या है? तो केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम इकतीस में नियम इकतीस में अनुशासन शासित करने वाले नियम इन रूल गवर्निंग डिसिप्लिन दिए हुए हैं। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम बत्तीस में क्या है? केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम बत्तीस में अनुशासित प्राधिकारी डिसिप्लिनरी अथॉरिटी के बारे में बताया गया है। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम तैंतीस में क्या है? तो केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम तैंतीस में नियम निलंबन निलंबन एंड सस्पेंशन के बारे में बताया गया है। भर्ती फोर्टी नाइन है, भर्ती किया गया बल सदस्य नियुक्ति प्राधिकारी के आदेश द्वारा निलंबित किया जाएगा। ए, यदि वह अड़तालीस घंटे की अवधि से अधिक के लिए चाहे किसी दांडिक आरोप के संबंध में अथवा अन्यथा अथवा अन्यथा अभिरक्षा में निरुद्धता निरुद्ध किया रखा निरुद्ध रखा गया है, उसके निरोध की तारीख से पहला हुआ ये। दूसरा है बी, अपराध के लिए दोषित दोष सिद्धि दोष सिद्धि की दशा में जिसमें वह अड़तालीस घंटे से अधिक के कारावास की अवधि के लिए दंडित किया गया है और दोष सिद्धि सिद्धि के फलस्वरूप उसे पद से हटाया नहीं गया हो, ये कंडीशन है इसमें। अगला है केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम चौंतीस में क्या है? केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम चौंतीस में शक्तियों की प्रवृत्ति प्रकृति नेचर ऑफ द पेनल्टीज के बारे में बताया गया है। इसमें इसके तहत दो प्रकार के पेनल्टी आती हैं। पहला, गंभीर शक्तियाँ, मेजर पेनल्टीज, कौन कौन सी हैं? Dismissal from service, removal from service और कंपलसरी रिटायरमेंट। और चौथा है reduction to lower time scale of pay, grade pay, grade और पोस्ट ईटीसी। ये आती हैं मेजर पेनल्टीज में। इसमें आपको पूछ सकता है कि मेजर पेनल्टीज में से कौन सी नहीं है या फिर कौन कौन सी है, ऐसे क्वेश्चन आएगा। इसलिए इनको ध्यान से पढ़ लो कौन कौन सी मेजर है। इनका आप शॉर्ट ट्रिक्स बना सकते हो, डी एम जैसे D R C R, D R C R मतलब डिसमिसल फ्रॉम सर्विस और removal from service, C for compulsory retirement और R for reduce reduction to lower time scale और पे और ग्रेड और पोस्ट।
अगला है जैसे माइनर पेनल्टी, छोटी शक्तियाँ, शास्तियाँ। एक है सेंसर पर निंदा और withholding of the of his promotion, उसकी पदोन्नति को रोकना। Very nice. Withholding of incre increment of pay, वेतन वृद्धि को रोकना। Fine to any amount not exceeding of seven days pay, सात दिन के वेतन से अधिक अनधिक की किसी राशि के जुर्माना। ये सब क्या है? ये सब पीटी पनिशमेंट है। अगला है फिफ्टी वन, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम पैंतीस में क्या है? केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम पैंतीस में क्षुद्र दंड पीटी पनिशमेंट के बारे में बताया गया है। इसके तहत हेड कांस्टेबल को, हेड कांस्टेबल और कांस्टेबल को चौदह दिन से अनधिक की कालावधि के लिए अतिरिक्त के लिए अतिरिक्त कवायद यानी गार्ड ड्यूटी, फटीग या अन्य ड्यूटी भी दंड के रूप में की जा सकेगी। यानी कि अब तक आप कांस्टेबल हो, मान लो हेड कांस्टेबल हो, अगर आपको पीटी पनिशमेंट से बचना है तो आप अच्छी तरह मेहनत करो जिससे आपको पीटी पनिशमेंट से छूट मिले ऐसा ही बनते ही। तो यानी कि अन्य अन्य ड्यूटी भी दंड के रूप में, जैसे head constable, constable may also be awarded as punishment extra drill, guard, fatigue और other duty for a term not exceeding fourteen days, यानी चौदह दिन से ज़्यादा नहीं। अगला है बावन में केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम छत्तीस में क्या है? केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम छत्तीस में बड़ी शक्तियों को अति अधिरोपित करने के लिए प्रक्रिया के बारे में बताया गया है। Procedure for imposing major penalties, ये है इसमें नियम छत्तीस में। अब है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम सैंतीस में क्या है? केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम सैंतीस में छोटी शास्ति अधिरोपित करने के लिए प्रक्रिया के बारे में बताया गया है। Procedure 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 for imposing minor penalties. अगला है फिफ्टी फोर, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम अड़तीस में क्या है? केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम अड़तीस में क्षुद्र दंड क्षुद्र दंड अधिरोपित करने के लिए प्रक्रिया procedure procedure for imposing the petty punishment बताया गया है। अगला है फिफ्टी फाइव पचपन नंबर क्वेश्चन, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम उनतालीस में क्या है? केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम उनतालीस में कतिपय मामलों में विशेष प्रक्रिया यानी special procedure in certain cases के बारे में बताया गया है।
फिफ्टी सिक्स है, छप्पन नंबर केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम चालीस में क्या है? तो केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा राज्य सरकार, राज्य सरकारों आदि से उधार लिए गए, भर्ती किए गए बल सदस्यों के संबंध में उपबंध के बारे में बताया गया है। फिफ्टी सिक्स सेवन है, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम इकतालीस में क्या है? राज्य सरकार द्वारा राज्य सरकार आदि को उधार दिए गए, भर्ती किए गए बल सदस्य के संबंध में उपबंध के बारे में बताया गया है। अट्ठावन नंबर है, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम बयालीस में क्या है? तो केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम बयालीस में रैंक आदि में अनुवत्ति, अवनति और रिडक्शन इन रैंक ईटीसी के बारे में बताया गया है। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम बयालीस में बहुत मोस्ट है कि रैंक को रिड्यूस कब किया जा सकता है, कौन सी उसमें नियम में किया जाता है, तो बयालीस नंबर में। अब केंद्रीय केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा फिफ्टी नाइन है, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम तैंतालीस में क्या है? तो उत्तर केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम तैंतालीस में वेतन वृद्धि को रोकना, रोका जाता है, यह रोका जाना है कि with holding of the increment के बारे में बताया गया है। क्वेश्चन नंबर साठ है, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के अध्याय ग्यारह एंड चैप्टर ग्यारह में क्या है? तो केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के अध्याय ग्यारह एंड चैप्टर ग्यारह में अपील पुनरीक्षण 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 और आवेदन के बारे में बताया के, के बारे में बात की गई है तथा इसके नियम इसके तहत नियम चौवालीस, नियम पैंतालीस, नियम छियालीस, नियम सैंतालीस, नियम अड़तालीस, नियम उनचास, नियम पचास, नियम इक्यावन, नियम बावन, नियम तिरपन, नियम चौवन, नियम पचपन, नियम छप्पन और नियम सत्तावन दिया हुआ है। अगला है इकसठ नंबर, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम चौवालीस में क्या है? केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम चौवालीस में निलंबन के आदेश के विरुद्ध आदेश के विरुद्ध अपील अपील यानी against appeal against order of suspension के बारे में बताया गया है। क्वेश्चन नंबर है बासठ, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम पैंतालीस में क्या है? इसका आंसर है कि उत्तर है केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम पैंतालीस में आदेश जिसके विरुद्ध कोई अपील नहीं की होगी, order against with no appeal appealize के बारे में बताया गया है। सिक्सटी थ्री है, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम छियालीस में क्या है? तो केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल नियम बल के नियम छियालीस में शास्तियाँ अधिरोपित करने के आदेश के विरुद्ध appeal appeal against order imposing penalties के बारे में बताया गई है, के बारे में बात की गई है। अगला है सिक्सटी फोर, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम सैंतालीस में क्या है? केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम सैंतालीस में अपील के लिए परिसीमा की अवधि period of limitation for appeal के बारे में बताया गया, के बारे में बात की गई है। नोट, अपील अपील के लिए परिसीमा की अवधि तीस दिन या तीस दिन के अंदर की होनी चाहिए। अपील के लिए इस परिसीमा की अवधि तीस दिन या तीस दिन के अंदर होनी चाहिए। बहुत मोस्ट बात है।
ये बहुत एग्जाम आती है देखो ये, यानी अपील के लिए परिसीमा की अवधि तीस दिन या तीस दिन से के अंदर होनी चाहिए। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम अड़तालीस में क्या है? सिक्सटी फाइव नंबर क्वेश्चन है। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम अड़तालीस में अपील का प्रारूप और अंतर्वस्तु form and contents of appeal के बारे में बताया गया है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स है, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम फोर्टी नाइन में क्या है? केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल सुरक्षा बल के नियम फोर्टी नाइन में अपील का पेश किया जाना किया जाना सबमिशन ऑफ अपील दिया हुआ है। सिक्सटी सेवन है, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम पचास में क्या है? तो केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल नियम सुरक्षा बल के नियम पचास के तहत अपीलों को रोका जाना यानी विद होल्डिंग ऑफ अपील दिया हुआ है। सिक्सटी एट क्वेश्चन नंबर है, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम इक्यावन में क्या है? केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम इक्यावन में अपील का पारेषण यानी ट्रांसमिशन ट्रांसमिशन ऑफ अपील दिया हुआ है। सिक्सटी नाइन है, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम बावन में क्या है? केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम बावन में कंसिडरेशन ऑफ अपील अपील का विचारण किया विचारण किया दिया हुआ दिया गया है। सत्तर नंबर है, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम तिरपन में क्या है? केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम तिरपन में अपील में अपील में के आदेशों का परिपालन यानी कि implementation implementation of orders in appeal करने के बारे में दिया बात की गई है। सेवेंटी वन है, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम चौवन में क्या है? तो केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम चौवन में पुनरीक्षण पुनरीक्षण रिवीजन दिया हुआ है। सेवेंटी टू क्वेश्चन नंबर है, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम पचपन में क्या है? केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम पचपन में अकार्य दिन यानी कि डाइज नॉन दिया हुआ है। सेवेंटी थ्री है, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम छप्पन में क्या है? केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम छप्पन में याचिका यानी पेनल्टीज दी हुई है। अब सेवेंटी फोर है, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम सत्तावन में क्या है? तो केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम सत्तावन में अन्य उपायों तरीकों पर रोक अदर अदर मेथड फॉरबिडन के बारे में बताए के बारे में बात की गई है। सेवेंटी फाइव है, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के अध्याय बारह यानी चैप्टर बारह में क्या है? तो केंद्रीय केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के अध्याय बारह चैप्टर में प्रकीर्णन है, मिसलेन मिसलेंस है।
मिससेलेंस दिया हुआ है तथा इसके तहत नियम अट्ठावन नियम अट्ठावन से नियम सतहत्तर तक दिया हुआ है। अगला है क्षेत्रवा केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम अट्ठावन में क्या है? तो केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम अट्ठावन में त्याग पत्र रेजी रेजिग्नेशन के बारे में, के विषय में बात की गई है। नोट, यह यदि बल सदस्य दस साल पहले त्याग पत्र देना चाहता है तो उसे उस दिनांक दी गई प्रशिक्षण की लागत अथवा या तीन माह के वेतन और भत्ते के समतुल्य राशि जो भी अधिक हो वापस करने की अपेक्षा की जाएगी। जैसे मान लो हायर या मान लो कोई भी रैंक में या फिर कोई डिपार्टमेंट में आपको सिलेक्शन हो जाता है और आप दस साल से पहले नौकरी छोड़ना चाहते हो तो यानी कि उसको क्या करना पड़ेगा, या तो ट्रेनिंग की लागत, ट्रेनिंग की या तीन माह के वेतन और भत्ते के समतुल्य राशि जो भी अधिक हो, इन दोनों में से यानी कि ट्रेनिंग खर्चा या फिर तीन महीने का पेमेंट और भत्ते जो भी अधिक होगा इन दोनों में से वही उसको पे करना होगा। अगला है सतहत्तर नंबर, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम उनसठ में क्या है? केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम उनसठ में सेवानिवृत्त प्रमाण पत्र यानी डिस्चार्ज सर्टिफिकेट देने की बात की गई है। फिर सेवेंटी एट नंबर क्वेश्चन में है, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम साठ में क्या है? केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम साठ में नियुक्ति प्रमाण पत्र का अभ्यर्थन, अभ्यर्पण, सरेंडर, अभ्यर्पण, surrender of certificate of appointment के बारे में बात की गई है। सेवेंटी नाइन है, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम इकसठ में क्या है? केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम इकसठ में निःशुल्क आवास सुविधा, फ्री अकोमोडेशन की व्यवस्था की गई है। अस्सी नंबर, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम बासठ में क्या है? तो केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम बासठ में चिकित्सीय चिकित्सीय सुविधाएं, मेडिकल फैसिलिटी दी गई है। इक्यासी नंबर, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम तिरसठ में क्या है? तो केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नियम तिरसठ में छुट्टी यानी लीव के संबंध में बात की गई है।